गैस मीवाइ 14 का जो अपडेट है Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max और Poco M2 Pro और भी कुछ डिवाइस के लिए फाइनली इंटर्नल टेस्टिंग में जा चुका और काफी जल्दी हमें इन फॉन्स के अंदर मीवाइ 14 का जो अपडेट हो Android 12 के साथ देखने को मिलेगा तो आप इस वीडियो को पुरा एंटर देखो पुरा इंफोर्मेशन में आपको दूगा कि कहां से इंफोर्मेशन आया है सभी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं गैस यह जो नीचे जाते हैं तो नीचे आपको कावी सरे कोड नेम्स देखने को मिलेंगे जो कि यहां मेरे अब देखते हो तो मियूए 14.0.0.1 यह चाइना में जो इसका इंटर्नल टेस्टिंग वह चल रहा हैं Android 12 और भी कावी सरे कोड नेम्स आपको देखने को मिलेंगे तो चायना में जो टेस्टिंग इंटर्नल टेस्टिंग वह स्टार्ट हो चुआए ए कुछ डिवाइस के लीए जो मैं आपको आगे बताता 10X 5G Redmi 10X Pro and Poco M2 Pro तो इनका जो MIUI 14 अपडेट है जो इंटरनल टेस्टिंग में जा चुका अभी कुछ महीनों जे इनका जो इंटरनल टेस्टिंग वो चलेगा उसके बाद हमें इनका जो अपडेट वो देखने को मिलेगा तो यहां पर वर्जन्स को जो यहां पर बताए गए ह हैं इंटरनल टेस्टिंग वाले जो वर्जन से कुछ ऐसा ही हमें देखने को मलता है MIUI 14.0.0.1 और ऑफिसियल जो हमें अपडेट देखने को मिलेगा 14.0.1.0 के वर्जन के साथ देखने को मिल सकता है तो फाइनली वहाई Redmi Note 9 Pro, Pro Max और Poco M2 Pro वगरा के लिए जो MIUI 14 का अपडेट है वो रेडी हो रहा है और लगवक्त दो से तीन मंत के अंदर गाईस या फिर उससे पहले भी जो हमें अपडेट देखने को मिल सकता है इन फोन्स के अंदर तो फाइनली वहाई अपडेट आ चुगा इससे पहले काफी बार मेनिट जो है आपको वीड देखने को मिलेगा थोड़ा सा टाइम लग सकता है लेकिन मीवाई 14 जो है इन डिवाइस के लिए कंफर्म हो चुका है तो वेट करो जैसा ही को लेटिस इंफ्रमेशन में आता है मैं आपको बता दूंगा और आपको जैसे की बता है कि शामी जो है दो अपडेट मिलता है मि इस यह था आपके लिए इंफ्रमेशन वीडियो को लाइक करना आगे कोई भी इंफ्रमेशन आता है मैं आपको बता दूंगा तो चैनल में सब्सक्राइब कर देना